हेलो स्टूडेंट्स, अब हम लोग अगले थ्योरी में चलते हैं, अपरिमेय संख्या, और इससे आपको सारा रिलेटेड थ्योरी बताते हैं, है ना। तो इरेशनल नंबर या अपरिमेय संख्या मैंने आपको बता दिया कि आखिर क्या है। अपरिमेय संख्या क्या होता है? वैसे संख्या जो p बटा q के रूप में नहीं लिखा जा सकता, जहां p और q क्या है, पूर्णांक, ठीक है। तो p बटा q के रूप में नहीं लिखा जा सके और q जहां पे जीरो ना हो उसको क्या बोलते हैं, अपरिमेय संख्या। तो ये मैंने आपको बता दिया पहले ही, एक तरीके से और बताया था कि अगर उसको हम पॉइंट में, डेसिमल में लिखते हैं, पॉइंट में तो लिखे हैं तो क्या होगा, <clears throat> ना ही वो रिपीट होगा और ना ही वो अंत होगा, तभी उसको अपरिमेय संख्या कहा जाता था। तो यहाँ पे अब एक्सरसाइज जो बनाना उसके लिए जो थ्योरी हमारे पास है उसमें देखिए आपको इस एक्सरसाइज में क्या होगा बनाना, बनाना होगा कि ये अपरिमेय संख्या है कि नहीं। मान लेते हैं कि चार रूट टू अपरिमेय संख्या है कि नहीं, ठीक है। तो सारा कुछ क्या हमें साबित करना होगा, प्रूफ करना होगा कि अपरिमेय संख्या है कि नहीं। तो अपरिमेय संख्या आपको पता होना चाहिए कि क्या होता है, p बटा q के रूप में नहीं लिखा जा सकता है, जहां p और q क्या है, पूर्णांक है और q जीरो के बराबर नहीं है, ठीक है। ये आपको अपरिमेय संख्या मैंने बता दिया है और एग्जाम्पल भी बहुत सारा ले लिया। तो यहाँ से अगर रूट में अगर कोई भी अभाज्य संख्या होता है, क्या हो, अभाज्य संख्या रहे, तो वो जरूरी है कि वो क्या हो जाता है, इरेशनल नंबर, मतलब अपरिमेय संख्या होगा ही होगा। उसके अलावा भी होगा, ऐसा नहीं है कि केवल वही होगा, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग क्या करते हैं, हम लोग अपरिमेय संख्या में यहाँ पे क्या सिद्ध करेंगे कि रूट पी, क्या रूट पी अपरिमेय संख्या है कि नहीं। इसके मदद से क्या होगा, आपको सारा का सारा पता लग जाएगा कि हाँ आप साबित कर सकते कि नहीं, कैसे करना है, मेथड सारा बताया जाएगा, ठीक है। तो रूट पी के बारे में अगर जान लेंगे तो रूट टू, रूट थ्री और रूट फाइव के बारे में पता लग जाएगा। लेकिन इससे पहले हम इन्हीं को देख लेंगे, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछा है कि रूट टू अपरिमेय संख्या कैसे सिद्ध करेंगे, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा पूछा है, यहाँ पे पी क्या होगा, अभाज्य संख्या, उसके बारे में सवाल आता है और उसी के बारे में बताया जाएगा। तो इसको <clears throat> बताने के लिए सही मेथड तो ये होता है कि अगर रूट टू हमें साबित करना, ठीक है, कि ये अपरिमेय संख्या या रूट पी ही हमको साबित करना, तो हम सबसे पहले क्या कर लेते हैं, इसको उल्टा मान लेते हैं, है ना। क्या मान लेते हैं कि ये क्या है, इसको मतलब ए बटा बी के रूप में या पी बटा क्यू के रूप में इसको लिखा जा सकता है, मान लेते हैं, ठीक है। और मानने के बाद क्या करेंगे, हम ऐसा तर्क वहां पे देंगे कि हम अपने बात को ही गलत साबित कर देंगे। हमने पहले क्या माना कि ये जो है अपरिमेय संख्या नहीं है, परिमेय संख्या है, और उसको हम तर्क ऐसा ऐसा देंगे कि हमें अपने बात को गलत साबित करना है, ताकि हम उल्टा लिख दें कि हाँ जो हमने माना था परिमेय संख्या वो गलत है, तो परिमेय नहीं तो क्या होगा, अपरिमेय ही होगा, ठीक है। यही बात लेके हमें चलना है, जिसको कहा जाता है विरोधाभास की विधि, ठीक है। जो हम बोल रहे हैं उसमें विरोधाभास आ जाएगा, इसका मतलब हमें उल्टा करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो हम चलते हैं पहले सिद्ध करने की ओर। ये बहुत बार पूछा bihar board में, ये पूछा हुआ सवाल है, ठीक है ना।
bihar board में शायद 2008 में पूछा था और बहुत सारे ईयर में पूछा गया है, ठीक है ना। तो इसको हमें साबित करना, तो हमें क्या करना चाहिए, रूट टू ये क्या है, अपरिमेय संख्या है, हमको सिद्ध करना है ना, मतलब परिमेय संख्या नहीं है। तो सिद्ध करना सबसे पहले हम क्या करेंगे, मान लेंगे, ठीक है, कि रूट टू क्या है, एक, माना कि रूट टू एक परिमेय संख्या, क्या है, परिमेय संख्या। अब परिमेय संख्या हमने मान लिया तो इसको हम लिख सकते हैं रूट टू बराबर पी बटा क्यू। पी क्यू क्या है, पी क्यू पूर्णांक है, पी क्यू पूर्णांक है और क्यू क्या है, जीरो के बराबर नहीं है, ठीक है। ये सब तो होगा ही क्योंकि परिमेय संख्या तो। अब क्या करते हैं हम, इसको वर्ग कर लेते हैं। वर्ग करने पर तो वर्ग करें तो एक तरफ थोड़े ना करेंगे, दोनों तरफ करेंगे, तो रूट टू का वर्ग कर देंगे और बराबर पी बटा क्यू का भी वर्ग कर देंगे। तो यहाँ से हमारे पास क्या आएगा, ये रूट टू का वर्ग करने पर दो आ जाएगा, क्योंकि रूट टू गुने रूट टू क्या होता है, टू होता है, बराबर क्या हो जाएगा, पी स्क्वायर बटा क्यू स्क्वायर। तो हम इसको अगर तिर्यक गुना करते हैं तो टू क्यू स्क्वायर बराबर पी स्क्वायर, या इसी को लिख सकते हैं उल्टा कर दे, पी स्क्वायर बराबर टू क्यू स्क्वायर। अब यहाँ से किसी भी नंबर में क्यू क्या, क्यू पूर्णांक है तो ये भी क्या होगा, पूर्णांक ही होगा। किसी भी नंबर में अगर दो से गुना होता है तो इसका मतलब, तो दो से अगर गुना अगर रहता है इसमें तो क्या होगा, वो सम संख्या होगा, ठीक है। दो से गुना इसमें किया हुआ मतलब ये दो का मल्टीपल होगा, है ना। हो सकता है ये पूरा चार बन जाए, हो सकता है आठ बन जाए। इसका मतलब पी स्क्वायर क्या होगा, एक सम संख्या होगा, क्योंकि ये पूरा मिला के सम संख्या, तो ये भी क्या सम संख्या हो जाएगा, क्योंकि दो से गुना ना, दो से कट जाएगा, है ना, दो से कट जाएगा। ऐसे भी करेंगे दो से ये भागा दे सकते हैं तो दो से कट ही जाएगा। तो पी स्क्वायर क्या हो गया, सम संख्या हो गया। अब सम संख्या वर्ग आया ना, पी स्क्वायर मतलब कोई वर्ग है, तो किसका वर्ग सम संख्या, क्या किसी विषम संख्या का वर्ग सम संख्या होता है? नहीं। तो जब भी होगा तो सम संख्या का वर्ग ही सम संख्या होता है, ठीक है। विषम संख्या का वर्ग विषम संख्या होता है। तो ये सम संख्या आ गया है, ठीक है। पी स्क्वायर क्या है, सम संख्या, इसका मतलब पी भी क्या होगा, पी भी एक सम संख्या होगा। क्या होगा, एक सम संख्या होगा, होगा, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, जब सम संख्या है तो p को हम इस तरीके से लिखते हैं, p बराबर टू के लिख सकते हैं, है ना, दो गुने दिस है कि नहीं, लिख सकते हैं। अब क्या करते हैं, दोनों तरफ वर्ग करते हैं, दोनों तरफ वर्ग करने पर कुछ बात आपको याद भी रखना पड़ता है, जैसे ये भी क्या आपको याद रखना पड़ेगा। तो क्या करेंगे, पी स्क्वायर बराबर टू के, सॉरी टू के का होल स्क्वायर क्या आ जाएगा, यहाँ से अगर देखें तो पी स्क्वायर बराबर फोर के स्क्वायर होगा, और इसको हमने पहला मान लिया तो पहला से क्या हो जाएगा, पी स्क्वायर को टू क्यू स्क्वायर लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, टू क्यू स्क्वायर, ठीक है। तो यहां से दो से चार कट जाएगा, इसको लिख देते हैं पहला से, तो इसका मतलब क्यू स्क्वायर बराबर भी क्या आ गया, टू के स्क्वायर आ गया, बिल्कुल इसी की तरह, इसी तरह इसका मतलब क्यू भी क्या होगा, ये भी क्या हो गया, सम संख्या हो गया, क्योंकि टू से गुना है, तो क्यू स्क्वायर भी सम संख्या, तो क्यू भी क्या होगा, क्यू भी एक सम संख्या होगा। अब यहाँ पर जब हम, जब हम p बाई क्यू लिखते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होता है, p और p एवं q में कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं होता। ये जो हमने लाइन लिखा शायद आपको समझ में, उभयनिष्ठ मतलब दोनों में होना चाहिए, तो दोनों में कोई गुणन, जैसा हम लिखते हैं p बाई क्यू मतलब चार बटा तीन, तो क्या दोनों में कोई गुणनखंड होगा, नहीं होगा। लेकिन हम लिखते हैं आठ बटा छः, तो ये हम नहीं लिखेंगे परिमेय संख्या, सरलतम रूप नहीं है, परिमेय संख्या हमको इसके रूप में काटना पड़ेगा, इसको कितना हो जाएगा, ये चार बटा तीन हो जाएगा। तो इसमें क्या दो उभयनिष्ठ गुणनखंड था, क्या था, दो उभयनिष्ठ गुणनखंड था, तो परिमेय संख्या मेरे लिए मेरा ये है, ठीक है, सरलतम रूप ये होता है ना, समझ में आया। तो अब यहां से क्या है, अब यहां देखिए Q भी क्या हो गया एक सम संख्या और P भी क्या हो गया एक सम संख्या, इसका मतलब P एवं Q सम संख्या है, सम संख्या है, अतः दोनों में दो सम संख्या मतलब दो से दोनों कटेगा, दोनों में दो एक उभयनिष्ठ गुणनखंड होगा, ठीक है। अब ये होगा तो हमने तो माना था कि नहीं होगा, अब यहां से क्या है, होगा रहा, तो इसका मतलब जो हमने माना था वो गलत माना था कि नहीं, जो हमने माना था वो बिल्कुल गलत माना था, इसका मतलब क्या हो गया, ये हमारी मान्यता के विपरीत है, मान्यता के विपरीत है, है कि नहीं? जो हमने माना था उसका उल्टा रहा। हमने क्या कहा था कि कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं होगा पी बटा क्यू रहे तो। अब यहाँ तो आ रहा, इसका मतलब अतः रूट टू परिमेय संख्या नहीं होगा। अब परिमेय संख्या नहीं होगा तो क्या होगा? अपरिमेय संख्या होगा, ठीक है। यही हमें साबित करना था। तो पहले हमने क्या किया, पहले हमने मान लिया कि p बटा क्यू के रूप में इसको लिखा जा सकता है, और हमने ये दिखा दिया, कहा कि p और q में क्या उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं होगा, क्योंकि हम लिखते तो उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं होता, ठीक है। मतलब दोनों में कोई कटने वाला नहीं होना चाहिए, ठीक है। जैसे चार बटा तीन के रूप में, आठ बटा छह के रूप में नहीं, ठीक है ना। तो इसका मतलब क्या है, फिर क्या करना है, सब में एक ही स्टेप करना है, यही सारा, ठीक है। फिर क्या करना, रूट टू है, अब इसको क्या किया, दोनों तरफ स्क्वायर कर दिए तो एक रूप में लाए और हम बता दिए कि सम संख्या है, मतलब दो से कटने वाला, दो से विभाज्य है, तो सम संख्या यहाँ आ गया। फिर मान लिए p बराबर टू के, क्या मान लिए p बराबर टू के, तो p बराबर टू के मान लिए, फिर दोनों तरफ वर्ग किए, फिर इसको हमने रिप्लेस कर दिया इधर, ठीक है। यहाँ पे पी स्क्वायर आया था, पी स्क्वायर को हम क्या लिख सकते हैं, टू क्यू स्क्वायर लिख सकते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद क्या है, इसको हम काट दिए तो क्यू स्क्वायर का भी उसी रूप में आ गया जैसे ये आया था। अब दोनों एक ही रूप में, तो इसका मतलब दोनों सम संख्या आ गया, ठीक है। तो सबसे ज्यादा सवाल यही आने का चांस बनता है, ठीक है। अब क्या है, क्यू एक सम संख्या है, अब दोनों सम संख्या हो गया, सम संख्या का मतलब क्या, दो से कटने वाला, तो मतलब क्या हो गया, दोनों में एक उभयनिष्ठ गुणनखंड क्या होगा, दो होगा। इसका मतलब हमारी मान्यता के विपरीत जा रहा है, इसलिए क्या होगा, परिमेय संख्या नहीं होगा। फिर से अगला है, तो ये भी बिल्कुल उसी तरीके से हमारा होगा, ठीक है। तो माना कि संभव तो मान लेते हैं, माना कि रूट थ्री क्या है, एक परिमेय संख्या, क्या है, एक परिमेय संख्या। बिल्कुल उसी तरीके से चलेगा सब कुछ, ठीक है ना। तो रूट थ्री बराबर क्या हो जाएगा, पी बटा क्यू के रूप में लिख सकते हैं, जहां पी क्यू क्या है, पूर्णांक है, क्या है, पूर्णांक है, क्यू क्या है, जीरो के बराबर नहीं है, एवं पी क्यू में कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है, कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है, ठीक है, हमने मान लिया। अब फिर से पिछले सवाल में मैंने क्या किया था, रूट टू वाला स्क्वायर किया था, तो यहाँ क्या करेंगे, स्क्वायर करेंगे, दोनों तरफ वर्ग करने पर, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, रूट थ्री का स्क्वायर और p बटा क्यू का स्क्वायर। तो यहाँ से हमारे पास क्या आ जाएगा, ये तीन हो जाएगा और ये क्या आ जाएगा, पी स्क्वायर बटा क्यू स्क्वायर हो जाएगा। तो इससे क्या लिख सकते हैं, थ्री क्यू स्क्वायर बराबर पी स्क्वायर, ठीक है, या पी स्क्वायर बराबर थ्री क्यू स्क्वायर, एक ही बात है, है ना। तो यहाँ से क्या लिखा हुआ है, पी स्क्वायर बराबर थ्री क्यू स्क्वायर, इसका मतलब पी स्क्वायर तीन से कट जाएगा, है ना। जैसे पी स्क्वायर बराबर थ्री क्यू स्क्वायर लिखा हुआ तो इसका मतलब हम क्या समझे, मतलब ऐसा होगा तीन गुने हो सकता है आठ हो सकता है, तो ये चौबीस और तीन से कटेगा ना, मतलब तीन से भाग पड़ेगा तो ये कट ही जाएगा, है ना। तो इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब हो गया पी स्क्वायर तीन से विभाजित होगा। अब हमने प्रमेय एक में क्या पढ़ा था, हमने ये पढ़ा था कि अगर पी स्क्वायर किसी से विभाजित होता है तो पी से भी वो विभाजित होगा। मतलब कहने का मतलब अगर एक्स वाई स्क्वायर को विभाजित करता है तो एक्स वाई को भी विभाजित करेगा। ये हमने प्रमेय में पढ़ा था, आप पिछले चैप्टर में देख सकते हैं, है ना। तो पी भी तीन से विभाजित होगा, ठीक है, इसलिए P क्या हो जाएगा, P तीन का गुणज होगा। क्या होगा, गुणज होगा ना, मतलब कट रहा तो, ठीक है। अब आगे की ओर चलते हैं, ठीक है। अगर ये तीन से विभाजित हो रहा है, तीन से विभाजित, तो P को हम लिख सकते हैं P बराबर थ्री के, जैसे वहां पे लिखे थे P बराबर टू के, वैसे यहाँ आप क्या थ्री के, क्योंकि ये तीन से विभाजित है तो लिख सकते हैं P बराबर थ्री के। और के क्या है, के कोई पूर्णांक है, के क्या कोई पूर्णांक है, ठीक है ना। तो इसका मतलब दोनों तरफ वर्ग करेंगे, दोनों तरफ वर्ग करने पर बिल्कुल वही स्टेप चल रहा है ना, जैसे हम रूट टू में चले थे तो आप एक बना लेते तो सबका बन जाएगा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा यहाँ से पी स्क्वायर बराबर थ्री के का होल स्क्वायर मतलब नाइन के स्क्वायर, ठीक है। अब पी स्क्वायर को यहाँ देखिए, इसको अगर हम पहला मान लें, ठीक है, तो पहला से क्या हो जाएगा, यहाँ से हो जाएगा, इसको लिख सकते हैं थ्री क्यू स्क्वायर बराबर नाइन के स्क्वायर, किससे, पहला से, ठीक है, तो इसका मतलब ये काट दे तो ये तीन बचेगा, इसका मतलब क्यू स्क्वायर बराबर क्या आ गया, थ्री के स्क्वायर आ गया। अब यहाँ भी बिल्कुल वही चीज आ गया, ठीक है, जैसे यहाँ पर आया था, तो जैसे यहाँ पे है उस तरीके से यहाँ पे भी है, क्यू स्क्वायर भी क्या होगा, तीन से विभाजित होगा, तीन से भागा दे सकते हैं तो कोई पूर्णांक ही आएगा, क्योंकि के क्या है पूर्णांक है, तो उसका स्क्वायर भी क्या होगा पूर्णांक होगा। तीन से अगर भागा देंगे तो बराबर के स्क्वायर, मतलब के स्क्वायर बराबर क्या क्यू स्क्वायर बटा तीन, तो ये पूर्णांक, तो ये पूर्णांक रह जाएगा, तो ये भागा देने के बाद क्या होगा पूर्णांक होगा, इसका मतलब तीन से ये पूरा कटेगा। अतः क्यू स्क्वायर तीन से विभाजित होगा, होगा। तो प्रमेय एक से हम कह सकते हैं, जो प्रमेय एक में पढ़े हैं, क्या कह सकते हैं, अतः क्यू भी तीन से विभाजित होगा, होगा ना, क्योंकि अगर कोई, कोई क्यू स्क्वायर को विभाजित करता तो क्यू को भी वो विभाजित करता ही करता है, ठीक है, कोई दिक्कत। चलिए अब देखिए यहां से देखिए क्यू को तीन विभाजित करता है और पी को भी तीन विभाजित करता है, दोनों को करता है। अब यहां से कुछ ऐसा नहीं लग रहा कंट्रडिक्शन आ गया है ना, यहां से चूंकि P एवं Q दोनों तीन से विभाज्य है, तीन से विभाज्य है, ठीक है, जैसे रूट टू में दो से विभाजित दोनों आया था, यहाँ तीन से विभाज्य है, तीन से विभाज्य है, ठीक है, P और Q दोनों तीन से विभाज्य है, अतः दोनों में तीन एक उभयनिष्ठ गुणनखंड होगा, होगा ना, क्योंकि दोनों तीन से कट रहा तो दोनों में तीन तो एक होगा ही, तीन गुने कुछ तीन गुने कुछ, दोनों में तीन तो एक होगा ही, क्योंकि दोनों तीन से कट रहा, तो तीन में तीन तो दोनों में उभयनिष्ठ गुणनखंड होगा ही, तीन गुने कुछ होगा, नीचे भी तीन गुने कुछ होगा, ठीक है। अतः यह हमारी मान्यता के क्या है, विपरीत है, मान्यता के विपरीत है। अतः रूट तीन एक परिमेय संख्या नहीं होगा, परिमेय संख्या नहीं होगा, साबित हो गया, है ना, क्योंकि हमने माना था कि P और Q में कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है, लेकिन यहाँ पे क्या उभयनिष्ठ गुणनखंड आ रहा, तीन तीन आ रहा, तो तीन तीन आ रहा, तो ये तो हमारी मान्यता के विपरीत है। तो इसका मतलब जो हम माने थे परिमेय संख्या उल्टा हो जाएगा, ये परिमेय संख्या नहीं होगा। बिल्कुल उसी तरीके से इसको भी कर सकते हैं, है ना, बिल्कुल उसी तरीके से, है ना। तो इस बार मैं थोड़ा शॉर्ट में कर रहा हूँ क्योंकि पिछला दोनों मैंने सारा बात लिख दिया। बिल्कुल यहाँ पे खाली बदलेगा क्या, पाँच बदल जाएगा। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे हमें क्या मानना पड़ेगा, मानना पड़ेगा कि रूट पाँच क्या है, एक परिमेय संख्या है ना, तो क्या होगा, पी बटा क्यू के रूप में लिखेंगे, और पी क्यू क्या है, पूर्णांक है, और इसमें कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है, मतलब दोनों में कोई कटने वाला नहीं है, ठीक है। ये मान के चलेंगे तो फिर से वही वर्ग करें तो वर्ग करें क्या हो जाएगा, रूट तीन का तीन हो जाएगा, और ये सॉरी रूट तीन कर रहे पाँच ना, सॉरी गलती हो गया, तो क्या हो जाएगा पाँच बराबर क्या हो जाएगा पी स्क्वायर बटा क्यू स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ से क्या आ जाएगा पाँच क्यू स्क्वायर बराबर पी स्क्वायर, मतलब पी स्क्वायर बराबर पाँच क्यू स्क्वायर होगा, ठीक है। इसका मतलब क्या निकला, पी स्क्वायर क्या है, पाँच से विभाजित होगा, इसका मतलब पी भी क्या होगा, पी भी पाँच से क्या होगा, पाँच से विभाज्य होगा, पाँच से विभाज्य होगा, तो पाँच से विभाज्य तो हम लिख सकते हैं पी बराबर पाँच के। फिर दोनों तरफ वर्ग करेंगे तो वर्ग करेंगे क्या हो जाएगा, ये पी स्क्वायर ये पच्चीस के स्क्वायर। अब पी स्क्वायर को लिख सकते हैं पाँच क्यू स्क्वायर, तो बराबर क्या हो गया पच्चीस के स्क्वायर, ये कट जाएगा पाँच बार में, तो क्या आ गया क्यू स्क्वायर बराबर पाँच के स्क्वायर। अब यहाँ से क्यू स्क्वायर भी क्या हो गया, पाँच विभाजित हो गया, तो क्यू भी क्या हो जाएगा, क्यू भी पाँच से विभाज्य होगा। अब यहाँ से ये देखिए P भी पाँच से विभाज्य और Q भी पाँच से विभाज्य, तो दोनों में एक उभयनिष्ठ गुणनखंड पाँच तो आएगा ही, क्योंकि दोनों पाँच से कट रहा तो गुणनखंड करेंगे तो पाँच गुने कुछ पाँच गुने कुछ दोनों में आएगा, तो पाँच पाँच तो कटने वाला हो जाएगा। तो ये हमारी मान्यता के विपरीत है, इसलिए रूट पाँच भी क्या होगा, परिमेय संख्या नहीं होगा। बिल्कुल उसी तरीके से तीनों, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। तो नियम के हिसाब से तो मुझे ये सबसे पहले बताना चाहिए था, है ना, क्योंकि ये फार्मूला जैसा, लेकिन मैंने सबसे पहले एग्जाम्पल लेके इसलिए बताया ताकि बच्चों को ज़्यादा समझ में आए। अगर हम लोग चर मान रख के बताते तो बच्चों को थोड़ा सा देर समझ में आता है ना, तो ऐसे क्या रूट टू रूट थ्री पहले बताया, ज़्यादा समझ में आ गया। अब इसको क्या है, बिल्कुल वही तरीका होगा। रूट पी को क्या मानेगा, पी बटा क्यू तो मानेंगे क्योंकि पी यहाँ आ गया, हम क्या मानेंगे ए बटा बी, जहाँ ए बी क्या होगा, पूर्णांक होगा। क्या होगा, ए बी पूर्णांक होगा, जिसमें इन दोनों में कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। तो दोनों तरफ वर्ग करें तो क्या हो जाएगा पी, और ये क्या हो जाएगा ए स्क्वायर बटा बी स्क्वायर हो जाएगा। तो अगर गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा पी बी स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर, या लिख सकते हैं ए स्क्वायर बराबर पी बी स्क्वायर, ठीक है। ए स्क्वायर बराबर क्या होगा, पी बी स्क्वायर। इसका मतलब जो ए स्क्वायर है वो पी से विभाजित होगा। ए स्क्वायर क्या होगा, ए स्क्वायर पी से विभाज्य होगा, क्योंकि इसको लिखा जा रहा पी गुने इतना, तो मतलब पी से कटेगा, है ना। तो ए स्क्वायर पी से विभाज्य हो तो परिमेय एक हम क्या जानते हैं, ए भी पी से विभाज्य होगा। यही तो करते आ रहे सब में, यही नहीं करते आ रहे सब में, पी से विभाज्य होगा, है ना, ठीक है, यही तो करते आ रहे हर बार। तो इसका मतलब क्या है, लिख सकते हैं ए बराबर पी के, है ना। तो इसका मतलब ए स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, पी स्क्वायर के स्क्वायर हो जाएगा, हो जाएगा ना। लेकिन ए स्क्वायर को हम क्या लिख सकते हैं, P B square. A square को क्या लिख सकते हैं, पी बी स्क्वायर। तो पी बी स्क्वायर कहने का मतलब क्या हो गया, पी स्क्वायर गुने के स्क्वायर। तो ये पी एक बार कट जाएगा, इसका मतलब बी स्क्वायर बराबर भी क्या आ गया, पी के स्क्वायर आ गया। तो फिर से ऐसा वाला ही आ गया, तो इसका मतलब बी स्क्वायर भी क्या होगा, पी से विभाज्य होगा। बी स्क्वायर भी पी से विभाज्य होगा, होगा, अर्थात बी भी, अर्थात क्या, अगर बी स्क्वायर तो बी भी क्या होगा, पी से, पी से क्या होगा, विभाज्य होगा, है ना। तो इसका मतलब बी भी पी से विभाज्य है और ए भी पी से विभाज्य है। इसका मतलब पी दोनों में क्या होगा, उभयनिष्ठ गुणनखंड होगा, होगा उभयनिष्ठ गुणनखंड होगा, ठीक है। इसका मतलब जो हम माने थे वो बिल्कुल गलत था। ये रूट पे क्या होगा, एक अपरिमेय संख्या होगा, मतलब परिमेय संख्या नहीं होगा। तो इस तरीके से ये चारों में से आपका एक न एक सवाल आने का चांस लगभग रहता है, ठीक है। Root two, root three, root five, इन तीनों में से एक सवाल आने का चांस रहेगा। इसको अच्छे से कर लीजिए, मैंने बताया है, शुरुआत का दोनों डिटेल बताया और बाकी दोनों थोड़ा सा शॉर्ट करके बताया, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं होगा अगर बार बार उसको देख लेंगे, ठीक है। तो देखते हैं सवाल कैसा कैसा आपका आ सकता है, ठीक है। मतलब सवाल कैसे आपको सोल्व करना है वो तरीका समझाते हैं, ठीक है। ये ऐसे भी बिहार बोर्ड में शायद 2015 में पूछा जा चुका है ये सवाल, ठीक है ना। तो दिखाएं कि पाँच माइनस रूट थ्री एक परिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या नहीं है, अर्थात अपरिमेय, ठीक है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, मानना पड़ेगा, है ना। तो मान लेते हैं, माना पाँच माइनस रूट थ्री एक परिमेय संख्या, अब यहाँ p बटा क्यू मानने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है? उतना अगर मानेंगे तो बड़ा दिक्कत, p बाई क्यू किसमें मानेंगे? जब अकेले रहेगा तब, ठीक है? बड़ा रहे तो हम क्या मान लेंगे? एक्स वाई कुछ भी मान लेंगे। तो पाँच माइनस रूट थ्री बराबर क्या है? एक्स लिख सकते हैं या एक्स बटा एक लिख सकते हैं, बात तो वही पड़ा ना, है ना? तो इसका मतलब इसको अगर आगे सोल्व करें, एक पर यहाँ पे लिख देना है एक्स एक परिमेय संख्या, एक्स एक परिमेय संख्या, ठीक है? तो क्या हो गया, यहाँ से लिख सकते हैं पाँच, इसको इधर करें एक्स को तो ये माइनस में, और ये अगर इधर आएगा क्या हो जाएगा? रूट थ्री, ठीक है, क्या आ जाएगा? रूट थ्री, ये माइनस से प्लस में। अब यहाँ से देखिए ये भी क्या है? परिमेय संख्या, ये भी क्या है? परिमेय संख्या, और परिमेय संख्या परिमेय संख्या का अंतर जो होता है वो परिमेय ही रहता है, ठीक है। तो यहाँ पाँच एवं एक्स परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है, अतः इनका अंतर एक परिमेय संख्या होगा। दोनों का अंतर क्या होगा? परिमेय संख्या ही होगा, है ना। जबकि रूट तीन हम जानते क्या है, हम सिद्ध कर चुके हैं, रूट तीन क्या है? रूट तीन एक अपरिमेय संख्या, क्या है? एक अपरिमेय संख्या है, ठीक है ना। तो इसका मतलब क्या है, पांच माइनस एक्स क्या हो गया? परिमेय संख्या, परिमेय संख्या, रूट थ्री क्या है? अपरिमेय संख्या। अब ये बताइए, ये कभी संभव है कि परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या दोनों बराबर आ जाए? लेकिन जबकि यहाँ से क्या आ रहा है, ये दोनों परिमेय संख्या और ये मिलके क्या अपरिमेय, तो ये दोनों संभव नहीं है, जो कि संभव नहीं है कि परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या बराबर हो जाए। अतः हमारी मान्यता क्या है? गलत है। हमारी मान्यता गलत है, जो मान्यता वो गलत हो गया। अतः पाँच माइनस रूट थ्री एक अपरिमेय होगा, एक अपरिमेय संख्या होगा, ठीक है ना। जो हम माने वो गलत हो गया, ठीक है। एक बात मैं और बता दूं, आपको याद ये रखना है, ऐसे नौवा क्लास में ये बताया गया था लेकिन शायद भूल गए होगे, ठीक है ना, कि परिमेय संख्या और अपरिमेय, परिमेय और अपरिमेय संख्या का रहेगा तो चाहे जोड़ रहे, घटाव रहे या गुना रहे या भागा रहे, ठीक है, ये दोनों में अगर कुछ भी होगा तो जो रिजल्ट आएगा इसको करने के बाद वो हमेशा अपरिमेय में ही होता, अपरिमेय ही होगा, ठीक है। लेकिन अगर हमारे पास ऐसा हो परिमेय परिमेय, तो ये हमेशा क्या आएगा, हमेशा परिमेय ही आएगा। क्या आएगा, परिमेय ही आएगा, ठीक है, परिमेय संख्या मतलब, ठीक है। लेकिन अगर ऐसा हो जाए अपरिमेय और अपरिमेय, तो ये परिमेय भी आ सकता है या अपरिमेय भी आ सकता है, इसका कोई फिक्स नहीं है, परिमेय भी आ सकता है अपरिमेय। लेकिन अगर परिमेय और अपरिमेय दोनों अगर कुछ हो जाएगा तो इसका मतलब वो अपरिमेय। जैसे पाँच रूट थ्री लिखे, इसका मतलब क्या हुआ, पाँच गुने रूट थ्री इसका मतलब होता है, होता है कि नहीं। तो ये क्या है, परिमेय ही है अपरिमेय है, तो ये टोटल क्या होगा, अपरिमेय ही होगा, ठीक है। अगर हम जोड़ घटाव भी करेंगे पाँच प्लस रूट तीन, ठीक है, ये परिमेय ये अपरिमेय, तो क्या होगा, अपरिमेय ही होगा। और परिमेय परिमेय मतलब तो जानते हैं, दो प्लस तीन क्या होगा, परिमेय ही होगा, माइनस दो प्लस पाँच या माइनस ही पाँच, ये क्या होगा, परिमेय ही होगा, ठीक है। तो ये देखना है कि ऑपरेशन किसमें किसमें हो रहा, परिमेय और अपरिमेय अगर होगा तो इसका मतलब अपरिमेय ही आएगा, उसके अलावा कुछ नहीं आएगा। परिमेय परिमेय होगा तो क्या होगा, परिमेय ही आएगा। यही दोनों मेन आपको काम देगा यहाँ पे, ये तो बिल्कुल काम शायद नहीं देगा, लेकिन जानना जरूरी है कि अपरिमेय और अपरिमेय दोनों अगर मिल जाएगा तो परिमेय भी आ सकता है। अब जैसे रूट दो माइनस रूट दो, दोनों अपरिमेय है, दोनों कट गया, क्या हो गया, जीरो, परिमेय आ गया, ठीक है। अगर हमारे पास रूट तीन बटा रूट तीन है, दोनों कट गया, क्या आ गया, वन आ गया, ये क्या भागा दे रहे हैं, अपरिमेय अपरिमेय क्या हो गया, परिमेय हो गया। अब मान लेते हैं टू रूट तीन है, ठीक है, और आ, और यहाँ पे ले लेते हैं रूट टू है। अब क्या अपरिमेय अपरिमेय भागा दे रहे हैं तो क्या होगा, ये अपरिमेय रह जाएगा, ठीक है। ये बात आपको ध्यान देनी है।